नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 13 मार्च 2022 का दिन मित्रों कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। मित्रों, पंचांग के अनुसार देखें तो 13 मार्च को रविवार का वार है, साथ में फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है और पूर्ण वर्ष नक्षत्र है। और मित्रों, सूर्य जो है वह कुंभ राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह मिथुन राशि के उपरांत कर्क राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं, क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी समस्त ग्रह गोचर के आधार पर इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों, हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपके लिए लेकर आए हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में रविवार के दो ऐसे उपाय भी हम आपको बताने वाले हैं मित्रों, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों, इन उपायों को आजमा कर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों, वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों ध्यान से सुनिएगा कि हमारे गुरु जी कहते हैं कि अगर आपके पास मन की शांति और परिवार का साथ है तो समझ लेना आपसे अधिक भाग्यशाली कोई नहीं है। मित्रों, हमारे जीवन में हमारा परिवार ही हमारी सबसे कीमती आभूषण है, क्योंकि मित्रों जिस व्यक्ति के पास परिवार वह होता है वह व्यक्ति हमेशा जीवन में एक सच्चाई की राह पर चलता है, क्योंकि उसका परिवार ही उसे सच्चाई की राह पर लेकर जाता है। और मित्रों, यदि मन की शांति भी है तो जीवन में असफल होने का आपके पास कोई चांस नहीं होगा, यदि आपके पास मन की शांति होगी तो। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, अब बात करते हैं अगले 24 घंटे यानी कि 13 मार्च के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों ध्यान से सुनिएगा कि यह जो समय है यह विशेष रूप से आपके लिए फलदायक रहने वाला है। आपको अपने व्यापार के लिए कड़वाहट को मिठास में बदलने की कला को सीखना होगा, तभी आप लाभ कमा पाएंगे। और यदि आप किसी से धन उधार लेंगे तो वह भी आपको आसानी से मिल सकता है। लेकिन मित्रों, आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि जितना धन उधार आप ले रहे हैं, क्या आप उसे चुका पाएंगे? तो यह सोच कर ही आपको उधार लेना है। नौकरी में कार्य कर रहे लोगों के विरोधी उनकी अच्छी छवि को बिगाड़ने की पूरी कोशिश कर सकते हैं। और यदि आपको कोई कानून संबंधित मामला लंबे समय से लंबित है तो उसमें आपको उसे बातचीत करके समाप्त करवाना होगा और एक नए बजट को भी बनाकर आपको रखना होगा। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि यह जो समय है, इस समय का सदुपयोग आपको करना है, क्योंकि समय जो है कई हद तक आपके पक्ष में रहेगा और वहीं मिश्रित रूप से यह समय फलदायक भी रहने वाला है। क्योंकि मित्रों, आपको शुरुआत तो अच्छी रहेगी, लेकिन अंत तक व्यापार में आपको मन मुताबिक लाभ नहीं मिलेगा, जिसके कारण आप थोड़ा परेशान रहेंगे। तो लेकिन अपने दैनिक खर्च आसानी से आप निकाल पाएंगे। आप किसी सामाजिक आयोजन में सम्मिलित भी हो सकते हैं, जिसमें आपकी बातों से लोग प्रभावित होंगे और आपसे मित्रता रखने की चेष्टा करेंगे। मित्रों, आपको कुछ शारीरिक समस्याएं हो सकती है जिनके लिए आप परेशान रहेंगे, लेकिन अपनी परेशानी किसी से नहीं कह पाएंगे, क्योंकि मित्रों आप अपनी परेशानी को अंदर ही अंदर दबा कर रख रहे हैं, जिसकी वजह से इसका असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। तो ध्यान रखिएगा कि जो भी समस्याएं हैं उन्हें बाहर निकालें और विद्यार्थियों को अपने गुरुजनों अथवा सीनियर्स के साथ की आवश्यकता होगी तो अपने किसी रुचि को भी आप निखारेंगे। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि आप धर्म कर्म के प्रति पूरी तरह सजग रहेंगे। और मित्रों, आपको अपने किसी भी प्रयोजन से बातचीत करते समय एक बार अवश्य सोचना होगा, नहीं तो आपकी बात का बुरा माना जा सकता है और आपकी अपने किसी पुराने मित्र से मुलाकात भी हो सकती है जिसकी आप लंबे समय से प्रतीक्षा भी कर रहे थे। तो वही मित्रों, बात करें अगर व्यापारियों की, तो व्यापारियों के लिए यह समय बहुत ही बेहतर रहेगा। यदि किसी समस्या के कारण आप परेशान हैं तो उसका समाधान आपको अवश्य मिलेगा और अपने मित्रों के साथ आप घूमने फिरने की किसी योजना को भी बना सकते हैं, जिसमें आपको अपने पिताजी से सलाह मशवरा करना होगा, नहीं तो वह नाराज हो सकते हैं और आप अपने भाई को कुछ धन उधार भी दे सकते हैं। तो मित्रों, जब भाइयों को धन उधार दें तो उनसे यह बात ना करें कि वह आपका धन कब तक लौटाएंगे, क्योंकि वह आपके अपने लोग हैं मित्रों। इस बात को आपको समझना होगा। और यदि परिवार का कोई व्यक्ति आपसे मदद मांगे तो बेशक आप आगे रहकर मदद कीजिए, क्योंकि गुरुजी ने बताया है कि परिवार बहुत ही कीमती आभूषण होता है हमारे जीवन का। वही मित्रों, यदि आपको किसी की मदद करने का मौका मिले तो उसमें आपको बढ़ चढ़कर आगे नहीं बढ़ना है, नहीं तो लोग इसे आपका स्वार्थ समझेंगे और इस वजह से आपकी छवि भी खराब हो सकती है। तो मित्रों, ऐसा नहीं है कि यदि कोई आपकी मदद मांगे तो ही मदद करें। जी हाँ, क्योंकि कभी-कभी देखने को मिलता है कि यदि आप ज़्यादा मदद करते हैं तो लोग इसे आपका स्वार्थ समझ लेते हैं और नहीं करते हैं तो घमंड समझ लेते हैं। तो इसलिए जो आपका मन कहे वही करें और अपने मन में आने वाले नकारात्मक विचारों को भी दूर करना होगा। आप अपने आलस्य को छोड़कर रुके हुए कार्य को पूरा करने के लिए प्रयास करते रहेंगे और दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भी कुछ खरीदारी कर सकते हैं। तो वही मित्रों, ध्यान रखिएगा कि ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति को आप कुछ धन उधार दे सकते हैं और आप किसी नए व्यवसाय को करने के लिए भी प्रयासरत रहेंगे, जिसमें आपको सफलता भी अवश्य ही मिलेगी। और मित्रों, ध्यान रखिएगा कि यह जो समय है यह लिहाज से पूरी तरह से आपके पक्ष में नहीं है, लेकिन कुछ हद तक और कुछ क्षेत्रों में आपके लिए सफलताएं इंतजार कर रही है। आप मानसिक तौर पर खुद को मजबूत महसूस करेंगे, लेकिन आपको किसी परीक्षा की तैयारी में जुट कर मेहनत करनी होगी, तभी आप उसमें सफलता हासिल कर सकेंगे। और नौकरी में कार्य कर रहे लोगों को अपने बॉस के द्वारा कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है और यह शुभ सूचना आपके जीवन में चार चांद लगा देगी। आप अपने भाई बहनों के साथ कुछ समय व्यतीत करेंगे, जिसमें आपको उनकी कुछ समस्याओं को भी सुनने का मौका मिलेगा और उनकी समस्याओं को सुलझाने का भी प्रयास आप काफी हद तक करेंगे। मित्रों, आपका मानसिक बोझ भी कुछ बढ़ सकता है, तो सामाजिक क्षेत्र में कार्य कर रहे लोगों को अपनी छवि को बनाए रखने के लिए अपनी वाणी की मधुरता को बनाए रखना होगा, नहीं तो वह उनका कोई वाद विवाद भी करा सकती है। मित्रों, जीवन में हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा कि जब भी आप किसी सामने वाले व्यक्ति से बोले तो हमेशा मीठे शब्दों का, मधुर वाणी का प्रयोग करें, क्योंकि हमारी वाणी ही एक ऐसी चीज है जो या तो रिश्तों को तोड़ सकती है या जोड़ सकती है। मित्रों, सब कुछ हमारी वाणी पर ही निर्भर होता है।
तो इस बात को अपने जीवन में अवश्य ध्यान रखिएगा कि कहा जाता है कि जुबान भी किसी तलवार से कम नहीं होती है। तो चलिए मित्रों, अब बात करते हैं रविवार के उन दो महत्वपूर्ण उपायों के बारे में जिन्हें आजमा कर आप अपनी सोई हुई किस्मत चमका सकते हैं। तो चलिए मित्रों, ध्यान से सुनिएगा, दोनों उपायों को हमारे गुरुजी आपके लिए बता रहे हैं। तो मित्रों, कभी-कभी आपने देखा होगा कि आपके बने बनाए या बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं। तो सबसे अचूक उपाय है मित्रों रविवार का, ध्यान से सुनिएगा। कहा जाता है कि रविवार के दिन काले कुत्ते, काली गाय को या काली चिड़िया को दाना डाल जाए तो रुके हुए कामों में निरंतर आती है। साथ ही कहा जाता है कि रविवार के दिन तेल में बने पकवान किसी गरीब व्यक्ति को खिलाने से शनिदेव की कृपा भी बनी रहती है। तो मित्रों, यह तो था पहला उपाय। अब बात करें दूसरे उपाय की, तो मित्रों, यदि आपके घर में सुख शांति वास नहीं करती है तो ध्यान से सुनिएगा कि अक्सर ये बात सुनने को मिलती है कि शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाने से घर में सुख शांति आती है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रविवार की शाम को भी पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाने से घर में सुख शांति बनी रहती है, समृद्धि आती है। और रविवार की शाम को पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाने से पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होती है, साथ ही कई लाभ के अवसर भी प्राप्त होते हैं। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति जो है वह यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उससे दबा दीजिएगा। वह पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से आप सभी अभी जुड़ जाइएगा और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिख दीजिएगा।